हे गाइस, आज मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ आप सभी लोगों को बताने के लिए कि Groww ने एक नया ऑर्डर टाइप इंट्रोड्यूस किया है जिससे आप अपने स्टॉप लॉसेस को इंट्राडे ट्रेड्स में बहुत इजीली यूज़ कर सकते हो। आप सभी ने कभी कभार नोटिस किया होगा कि आप अपने स्टॉप लॉसेस को डालना भूल जाते हो, जिससे आपका जो एक्सपेक्टेड लॉस है वो कभी कभार एक्सीड हो जाता है। सो, इस ऑर्डर टाइप से आपको यही फ़ायदा देखने को मिलेगा कि जब भी आप अपने इंट्राडे ट्रेड्स को प्लेस कर रहे होगे आप तभी के तभी अपने स्टॉप लॉसेस को ऐड कर सकते हो। सो, चलिए एक काम करते हैं, वेरी क्विकली इसका एक लाइव डेमोन्स्ट्रेशन भी देख लेते हैं।
ये एक नया ऑर्डर टाइप है जिसमें आप क्या कर सकते हो, आप, आप अपने लॉसेस को लिमिट करने की बहुत अच्छे से फैसिलिटी यूज़ कर सकते हो। इसमें एक डिफरेंस क्या है नॉर्मल ऑर्डर से। सो नॉर्मल ऑर्डर अगर आप देखोगे, लेट्स से कि मैंने आईटीसी का स्टॉक ओपन अप करके रखा है हाइपोथेटिकली, एंड अगर मैं इसके चार्ट में जाता हूँ, मुझे लग रहा है कि चलो ये जो रिसेंट कैंडल बन रहा है ये मुझे बुलिश कैंडल लग रहा है, सो मुझे बाय करना है, राइट। सो यहाँ पर क्या होता है कि अगर मैं नॉर्मल ऑर्डर में ऐसे ही बाय कर लूँगा तो मुझे 263.7 पे बाय ऑर्डर तो मेरा एग्जीक्यूट हो जाएगा, बट अगर लेट्स से हाइपोथेटिकली वापस से स्टॉक इसका नीचे चले जाने लग जाता है तो मुझे लॉसेस भी हो सकते हैं। एंड उसी से हमें प्रोटेक्टेड रहना है, यानी एक लॉस का अमाउंट हमें डिफाइन करना है, स्पेशली जब भी हम इंट्राडे ट्रेडिंग की बात करें, तो ताकि हमारे लॉसेस जो है वो आउट ऑफ हैंड ना जाए। इस फीचर से आपके लॉसेस लिमिट हो जाएंगे। सो बिकॉज ये एक इंट्राडे ट्रेड है, हम देखेंगे कि कैसे हम इसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। एंड मैं Groww वेब के प्लेटफॉर्म पे हूँ यहाँ पर, एंड लेट्स से कि मैं इंट्राडे यहाँ पर चूज करता हूँ because one second this is a intraday feature. मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, लेट्स से मार्केट प्राइस पे मुझे बाय करना है आईटीसी को, मुझे लग रहा है बुलिश है आईटीसी का स्टॉक। फिर से मैं चार्ट पे चले जाता हूँ, मेरा जो स्टॉप लॉस होगा वो मे बी जस्ट इस कैंडल के लो के नीचे होगा, which is just around 262.5, right. And one second मैं आपको बता रहा हूँ, ये सिर्फ हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल्स ले रहे हैं, बिल्कुल भी कोई रिकमेंडेशन या एनी सॉर्ट ऑफ चीज़ नहीं है। ओके, सो अगर मुझे ऑर्डर है उसको एक्टिवेट करना है, मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर इस टॉगल को क्लिक कर सकता हूँ। रेगुलर ऑर्डर आपको देखने को मिल रहा होगा as well as stop loss order आपको देखने को मिल रहा होगा। बिल्कुल भी आपको stop-LOSS order डालने की ज़रूरत नहीं है अलग से। बहुत बार क्या होता है, अगर आप stop-LOSS order डालना चाहो आपको पहले रेगुलर ऑर्डर डालना पड़ेगा, फिर चार्ट्स पे देखना पड़ेगा आपको अपना स्टॉप लॉस कहाँ पर डालना है, उसके बाद जाके आपको अलग से stop-LOSS order भी प्लेस करना पड़ेगा। बट बिकॉज हमने ये नया फीचर इंट्रोड्यूस किया है आप सभी लोगों के लिए, आप रेगुलर ऑर्डर में ही क्या कर सकते हो, यहाँ पर आपको ऐड सेल स्टॉप लॉस का फीचर देखने को मिल रहा है। वंस अगेन आपको यहाँ पर क्लिक करना है एंड सिर्फ कंटिन्यू पे क्लिक करना है। एक बार अगर आप कंटिन्यू क्लिक करोगे आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर मार्केट प्राइस पे ये एग्जीक्यूट हो जाएगा एंड हमारा स्टॉप लॉस वंस अगेन हमने कहाँ पर डिसाइड किया था, अगर आप वापस से देखोगे तो 262.5 के आसपास हमने अपना स्टॉप लॉस डिसाइड किया था। सो 2.5 मैं यहाँ पर डाल दूंगा। मुझे एक शेयर पे ट्रेड करना है बिकॉज हम हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल ले रहे हैं। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, one share at market price, मेरा STOP-LOSS ऑटोमेटिकली 262.5 पे एग्जीक्यूट हो जाएगा जैसे ही मैं यहाँ पर बाय दबाऊंगा। लेट्स प्रेस बाय एंड देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या। सो आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर हमने एक शेयर बाय कर लिया है 262.5 में, हमारा जो एसएल ऑर्डर है वो ऑलरेडी चले गए। ऑर्डर डिटेल्स पे अगर आप क्लिक करोगे, अभी let's have a look at the stop loss order. यहाँ पर आपको लिंक्ड सेल एसएल ऑर्डर देखने को मिल रहा है 262.5 पे, जो, जो हमारा stop-LOSS order है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। एंड अगर आपको अपने एसएल को मॉडिफाई भी करना है आप यहीं से वो चीज़ कर सकते हो। Let me show you how. So यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे एंड आपको थोड़े से डिटेल्स देखने को मिलेंगे कि मार्केट प्राइस एग्जैक्टली चल क्या रहा है। अपना ट्रिगर प्राइस इज अराउंड 262.5 जो हमने STOP-LOSS लगाया हुआ था। वंस अगेन आपको मॉडिफाई अगर करना है आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। सो मॉडिफाई ऑर्डर पे अगर मैं क्लिक करूंगा, लेट्स से कि आपको मे बी 262.5 पे नहीं 262 पे अपना STOP-LOSS रखना है। सो मैं यहाँ पर 262 पे क्लिक कर लूंगा एंड कंफर्म चेंजेस दबा दूंगा। आपको देखने को मिल रहा है order modification requested is successful. जो हमारा STOP-LOSS है 262.5 से 262 हो चुका है। Let's have a look over here as well. So यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, जैसे ही मैं डैशबोर्ड पे जाता हूँ आपको देखने को मिल रहा है 263.15 मार्केट प्राइस चल रहा है। हमने खरीदा कितने में है, 263.35 में। ओपन ऑर्डर्स में अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, मार्केट प्राइस पे ये एग्जीक्यूट होने वाला है। एंड अगर आप इस पर थोड़ा सा माउस घुमाओगे आपको देखने को मिलेगा कि 262 पे ये प्राइस एग्जीक्यूट हो जाएगी। सो अगर 262 पे आईटीसी आता है वो ऑटोमेटिकली मार्केट ऑर्डर पे आपका जो पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ कर देगा, जिससे आपका जो लॉसेस है वो सिर्फ 1.25 रुपीस तक लिमिट हो जाएगा, राइट, 1.35 सॉरी, बिकॉज हमने 263.35 में खरीदा है, 262 पे हमारा STOP-LOSS है। सो वन रुपी एंड थर्टी फाइव पैसे हमारा मैक्स लॉस हो सकता है इस ट्रेड में। सो डेफिनेटली आपको इस फीचर को एक्सप्लोर करना चाहिए अगर आप अपने लॉसेस को लिमिट करना चाहते हो।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Please read the risk disclosure documents carefully before investing in equity shares, derivatives, mutual fund, and or other instruments traded on the stock exchanges.